हलो देर, धन्ता लाइबरेरी के यूट्यूब चैनल आपका स्वागत है आज मैं आपके लिए एक और वीडियो लेके आगया जिसमें हम बात करने वाले हैं टेक्स्ट स्कैनर अप की तो पिना किसी देरी के आईए देखते हैं सबसे पहले आपको प्ले स्टोर ओपन करना है वहाँ पे आपको सर्च करना है टेक्स्ट स्कैनर OCR ये लिखते ही आपकी आप सामने आजाती है आपको इंस्टॉल पे क्लिक करना है इंस्टॉल होने के बाद आपको ओपन पे टैप करना है open पे tap करते ही आपकी app open हो जाती है और कुछ permissions मांगती है आपको allow कर देना है allow करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरी app का camera खुल गया है तो यह app करती क्या है basically इस app का काम है फोटो में लिखे text को text में convert कर देना जी हाँ आप भी कई बार अगर notes लिखते हैं copy करते हैं और उन्हें type करना होता है तो अब आप type करने की जगे उनकी just photo क्लिक करके उसे text में convert कर सकते हैं तो आप मेरी screen पे देख सकते हैं यहाँ पे मेरे पास कुछ text है paper पे लिखा हुआ तो अगर मैं इसकी picture क्लिक करूँगा तो यह मुझे automatically text में convert कर देगा इस app के अंदर कुछ add जाते हैं जो कि totally ignorable है अब मैं picture क्लिक करता हूँ जैसे ही मैंने picture क्लिक करी तो यह देखिए यहाँ पे मेरा सारा text लिखा हुआ आ गया है including numbers, text, each and everything तो यह app मुझे बहुत अच्छी लगती है इस काम को करने के लिए आप उपर बटन से save कर सकते हैं share बटन से share कर सकते हैं और अगर आपको लगता है कि photo में कुछ miss type हो के आ गया है तो आप उसे edit बटन पे क्लिक करके edit भी कर सकते हैं उसके बाद हमें इस app के अंदर कुछ और features मिल जाते हैं मैं आपको दिखाता हूँ यहां पे आपको उपर gallery का option मिल जाता है अगर आप चाहें तो आप अपनी gallery को भी access कर सकते हैं यानि कि किसी पहले की खीची हुई picture से भी आप text निकाल सकते हैं उसके अलावा आपको flashlight का भी option मिल जाता है आप देख सकते हैं मेरी screen पर glow आ गया है आप इसको यहां से off कर सकते हैं साथ में आपको यहां पे scan history का option मिल जाता है तो आप इस पर click करके अपनी scan history चेक कर सकते है और उसके बाद आपको settings का option मिल जाता है settings के अंदर आपको एक premium edition मिलता है scanning vibration मिल जाता है volume key से control करने का option मिल जाता है scan and auto save image का option मिल जाता है उसके अलावा भी आपको काफी सारे options मिल जाते हैं तो आप इस app को purchase कर सकते हैं add free बना सकते हैं और इसका मजा ले सकते हैं तो I hope आप को आज का वीडियो informative लगा होगा ऐसी और tips and tricks के लिए हमारे YouTube चैनल को subscribe करें and don't forget to press the notification bell icon thanks for watching